नमस्कार दोस्तों, और study with gyan prakash में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए शुरू करते हैं 27 दिसंबर के करंट अफेयर। और पहला क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिए। UN office on drugs and crime के अनुसार अफीम का शीर्ष उत्पादक देश कौन सा है? ऐसे प्रश्न आपको परीक्षाओं में बहुत सारे देखने को मिलते हैं, तो ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अफीम का शीर्ष उत्पादक देश according to UN office on drugs and crime कौन सा है? तो ये है ऑप्शन ए, यानी कि अफगानिस्तान। देखिए फ्रेंड्स, ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अफगानिस्तान में दुनिया का सबसे अधिक अफीम जो है पैदा किया जाता है और 2021 तक अफगानिस्तान की ये फसल दुनिया के 90% अवैध हीरोइन उत्पादन का कारण भी है। पिछले सीजन में अफगानिस्तान ने 6800 टन अफीम का उत्पादन किया था। और भांग को निजी उपयोग की छूट देने वाला देश भी आ गया है, ये माल्टा देश है। और करंट अफेयर रिवीजन में ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। पहला पॉइंट, भांग को निजी उपयोग करने की छूट देने वाला देश माल्टा बन गया है। औषधि उपयोग के लिए भांग की खेती को लीगल करने वाला देश बन गया है लेबनान। और ऑपरेशन देवी शक्ति, इसके बारे में आपको कुछ याद आता होगा। देखिए फ्रेंड्स, यह वो ऑपरेशन था जब अफगानिस्तान में आपदाएं आई थी। कौन सी आपदा? वहाँ पर जब सरकार भंग हुई थी और वहाँ पर जो भारतीय थे निकलना चाहते थे वहाँ से, तो भारतीयों को निकालने के लिए यह ऑपरेशन चलाया गया था, ऑपरेशन देवी शक्ति के नाम से। तो ये पॉइंट्स काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, याद रखिएगा, एग्जाम में आ सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में जारी गुड गवर्नेंस की ताज़ा रैंकिंग में कौन सा राज्य शीर्ष पर रहा है? अब ये जो गुड गवर्नेंस की रैंकिंग होती है 2021 की, इसे जो है कौन जारी करता है बताओ? इसे केंद्र सरकार के द्वारा जारी किया जाता है और इसमें टॉप पर आ गया है गुजरात। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट है, गुजरात, याद रखिएगा। दूसरे स्थान पर है महाराष्ट्र, तीसरे स्थान पर है गोवा। तो ये टॉप 3 स्टेट हैं। और केंद्र शासित प्रदेशों में पहला स्थान मिला है दिल्ली को, ये भी याद रखना। देखिए फ्रेंड्स, अभी आपको याद होगा कि 25 दिसंबर को भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी का जन्मदिन था, उसी दिन मनाया गया था गुड गवर्नेंस डे, सुशासन दिवस। और गुड गवर्नेंस वीक भी मनाया गया था 20 से 25 दिसंबर तक। इसकी थीम क्या थी? प्रशासन गांव की ओर। देखिए फ्रेंड्स, हम करंट अफेयर में सिर्फ उन्हीं बिंदुओं को शामिल करते हैं जो कि एग्जाम में आ सकते हैं और कोशिश करते हैं कि कम से कम समय में आपको अधिक से अधिक परीक्षा उपयोगी चीज़ें, पॉइंट्स जो है प्रोवाइड करवाए जाएं। तो आगे बढ़ते हैं। तो फ्रेंड्स, क्योंकि बात यहाँ पर हो रही है गुजरात की, तो गुजरात की राजधानी गांधीनगर, राज्यपाल हैं आचार्य देवव्रत और मुख्यमंत्री कौन है? भूपेंद्र पटेल, अभी इसी वर्ष बने हैं। भारत की पहली रेलवे यूनिवर्सिटी कहाँ पर बनेगी? तो गुजरात में, याद रखना, एग्जाम में आ सकता है। उमिया माता मंदिर की आधारशिला गृह मंत्री अमित शाह ने कहाँ पर रखी है? अभी पिछले सप्ताह पिछले सप्ताह ही हमने पढ़ा था ये।
तो इसका आंसर हो जाएगा अहमदाबाद, गुजरात में। 2022 का डिफेंस एक्सपो का आयोजन कहाँ पर होगा? गांधीनगर, गुजरात में होगा। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और मिसेज इंडिया वर्ल्ड वाइड का खिताब जीतने वाली पूजा बदलानी कहाँ से हैं? तो पूजा बदलानी जो है ये अहमदाबाद, गुजरात से हैं, ये भी याद रखना। गुजरात के कनरिया गांव में बालिका पंचायत का आयोजन किया गया था, ऐसे प्रश्न भी आते हैं, ठीक है। गुजरात हाईकोर्ट सभी अदालती कार्रवाई का यूट्यूब पर प्रसारण करने वाला पहला राज्य और हाईकोर्ट बना था, ये भी याद रखना। भारत का पहला हरित औद्योगिक शहर कौन सा बना है? कांडला का सेज विशेष आर्थिक क्षेत्र। और गुजरात के कितने स्थान विश्व धरोहर सूची में शामिल हो गए हैं? तो कुल मिला के चार, चौथा स्थान बना था धौलावीरा। और भारत में कुल मिला के कितने स्थान विश्व धरोहर सूची में शामिल हैं? तो चालीस। चालीसवां कौन सा था? धौलावीरा था। तो फ्रेंड्स चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप को किसने लॉन्च किया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप को लॉन्च किया गया है नासा के द्वारा, यानी कि इसका विकल्प सी आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट है। तो फ्रेंड्स दुनिया का सबसे शक्तिशाली टेलीस्कोप होगा ये, और यह नासा के इकतीस साल पुराने हबल टेलीस्कोप से भी कई गुना अधिक शक्तिशाली है। नासा के बारे में बात करें तो National Aeronautics and Space Administration ये इसका फुल फॉर्म है। स्थापना हुई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में। उन्नीस सौ अट्ठावन में ही डीआरडीओ की भी स्थापना हुई थी, ये भी याद रखना। हेडक्वार्टर इसका मिलेगा आपको वाशिंगटन डीसी में। और मोटो क्या है? For the benefit of all, for the benefits of all, ये इसका मोटो है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य ने आबकारी अधिनियम में बदलाव करके शराब सेवन के लिए उम्र सीमा 25 साल से घटाकर 21 साल तक कर दिया है? तो ये राज्य बन गया है हरियाणा, यानी कि विकल्प सी हमारा करेक्ट है। तो हरियाणा आबकारी अधिनियम 1914 में बदलाव किया गया है, जिसमें प्रावधान ये था कि 25 वर्ष से अधिक आयु के किसी भी व्यक्ति को किसी भी देसी शराब निर्माण की लीज दी जा सकती है, और अब इसे घटाकर कर दिया गया है 21 साल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, आपको याद रखना होगा। अगला क्वेश्चन होगा कि हाल ही में most innovative research institutions category में किसने पहला स्थान प्राप्त किया है? Most innovative research institutions category में पहला स्थान किसको मिला है फ्रेंड्स? तो पहला स्थान मिला है आईआईटी रुड़की को, और दूसरा स्थान मिला है आईआईटी मद्रास को, तीसरा स्थान Indian National Centre for Ocean Information को। ठीक है, तो ये तीनों को याद रखना है आपको। पहले स्थान पर कौन सा है? आईआईटी रुड़की है, most innovative research institutions category में। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अगला प्रश्न होगा, हाल ही में गुजरात के लिए सीएम ने किस माइक्रो ब्लॉगिंग साइट का गुजराती संस्करण लॉन्च किया है? तो माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है ये, जिसका नाम है कू, ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। और कू पर किस देश के राष्ट्रपति ने हाल ही में अपना आधिकारिक अकाउंट बनाया था? तो नाइजीरिया, ये भी याद रखना आप। और यहाँ पर बात करें अगर कू के बारे में, तो कू बिल्कुल जो है ट्विटर की तरह एक सोशल नेटवर्किंग साइट है और इस पर आप बिल्कुल मतलब ये समझिए कि यह ट्विटर का एक देसी संस्करण है, ठीक है, इन आवर लैंग्वेज। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसने यूएस जूनियर स्क्वैश ओपन को जीता है? यूएस जूनियर स्क्वैश ओपन का आयोजन कहाँ पर हुआ था? इसका उत्तर भी मैं आपको दूंगा, लेकिन सबसे पहले बताइए कि यूएस जूनियर स्क्वैश ओपन को किसने जीता है? तो अनाहत सिंह ने। ऑप्शन बी इसका करेक्ट है। अनाहत सिंह कहाँ से हैं? तो ये दिल्ली से हैं और इनकी उम्र अभी मात्र तेरह वर्ष है। दिल्ली की रहने वाली तेरह साल की अनाहत सिंह ने यूएस जूनियर स्क्वैश टूर्नामेंट को जीता है और इसका आयोजन कहाँ पर हुआ था? अमेरिकी शहर फिलाडेल्फिया में। अंडर फिफ्टीन यानी कि पंद्रह साल से कम उम्र के जो लोग हैं वही इसमें शामिल हुए। यह दुनिया का सबसे बड़ा जूनियर व्यक्तिगत स्क्वैश टूर्नामेंट भी कहा जाता है और इस प्रतियोगिता में इकतालीस देशों ने पार्टिसिपेट किया था। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस आईएनएस को बत्तीस साल की सेवा के बाद सेवा मुक्त कर दिया गया है? तो बत्तीस साल की सेवा देने के बाद खुखरी को सेवा मुक्त कर दिया गया है। विकल्प बी इसका करेक्ट है। और देखिए फ्रेंड्स, अगर बात करें हम आईएनएस खुकरी के बारे में तो स्वदेश निर्मित मिसाइल कार्वेट में पहला जहाज आईएनएस खुकरी बत्तीस साल की शानदार सेवा के बाद रिटायर हुआ है। विशाखापत्तनम में नौसेना की ओर से आईएनएस खुकरी को पारंपरिक विदाई दी गई। समारोह में नौसेना की परंपरा को निभाते हुए सूर्यास्त होते ही राष्ट्रीय ध्वज और नौसेना पताका उतारकर जहाज को सेवा से विदाई दी गई। मिसाइल कार्वेट आईएनएस खुकरी को 23 अगस्त उन्नीस सौ नवासी को नौसेना में शामिल किया गया था। इसका निर्माण मझगांव डाक शिप बिल्डर्स ने किया था। जहाज को मुंबई में तत्कालीन रक्षा मंत्री श्री कृष्ण चंद्र पंत ने नौसेना के बेड़े में शामिल किया था। वर्तमान रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह जी हैं। और यह जहाज भारतीय सेना के गोरखा ब्रिगेड से संबंधित था। वेरी इंपॉर्टेंट, एग्जाम में पूछा जा सकता है कि आईएनएस खुकरी जो था यह भारतीय सेना के किस ब्रिगेड से था? गोरखा ब्रिगेड से। आईएनएस खुकरी पी फोर्टी नाइन को तीन दिसंबर नाइनटीन एटी सिक्स को लॉन्च किया गया था और तेईस अगस्त उन्नीस सौ नवासी को इसे कमीशन किया गया था। और याद रखना कि अब इसे दो हज़ार इक्कीस में डी कमीशन कर दिया गया है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने राज्य सामान्य श्रेणी आयोग की स्थापना को मंजूरी दे दी है? तो इसका उत्तर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्रश्न बहुत ही जरूरी है, जरूर याद रखना। इसका उत्तर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि पंजाब ने राज्य सामान्य श्रेणी आयोग की स्थापना को मंजूरी प्रदान कर दी है। मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी हैं, जिनकी अध्यक्षता में पंजाब मंत्रिमंडल ने अनारक्षित वर्गों के लिए स्टेट जनरल कैटेगरी कमीशन को मंजूरी प्रदान की है। यह आयोग अनारक्षित वर्ग के हितों की रक्षा करेगा, खासतौर से अनारक्षित वर्ग में जो ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लोग आते हैं उनके लिए। पंजाब की राजधानी आपको पता है चंडीगढ़ है, गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित। और नदियां कौन कौन सी हैं? मुख्य रूप से पांच नदियां हैं यहाँ पर, रावी, सतलज, ब्यास, चेनाब और झेलम, ये आपको याद रखना होगा।
इसी के साथ आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में सोनी टीवी ने किस कंपनी के साथ विलय के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? यानी कि सोनी टीवी और किस एक अन्य कंपनी का यानी कि टेलीविजन कंपनी का विलय हो रहा है, तो ये है जी, ऑप्शन सी इसका करेक्ट है। तो देखिए फ्रेंड्स, सोनी और जी मिलकर अब चैलेंज करें किसको? स्टार ग्रुप को। तो स्टार टीवी नेटवर्क के 60 चैनल्स के बुके के साथ टॉप पोजीशन को अब जी टीवी और सोनी टीवी के विलय से चुनौती मिल गई है। जी टीवी द्वारा की गई घोषणा के मुताबिक जी नेटवर्क के उनचास चैनल और सोनी पिक्चर नेटवर्क के कुल 26 चैनल मिलकर अब एक 75 चैनल्स का देश का सबसे बड़ा चैनल बुके लॉन्च कर रहे हैं। दोनों ही चैनल्स के विलय की आधिकारिक घोषणा रविवार को कर दी गई है और इन दोनों कंपनियों के विलय के बाद एक नई कंपनी बनेगी जिसमें इक्यावन प्रतिशत हिस्सेदारी Sony Pictures Networks India Private Limited की होगी, बाकी का हिस्सा जी लिमिटेड का होगा। अच्छा, ये बताओ कि संयुक्त कंपनी के एमडी और सीईओ कौन बनेंगे? तो याद रखना इनका नाम है पुनीत गोयनका। क्या नाम है? पुनीत गोयनका। तो फ्रेंड्स, कल का प्रश्न ये था कि राष्ट्रीय बिलियर्ड्स का खिताब किसने जीता? इसका उत्तर था पंकज आडवाणी। आप सभी के जवाब बिल्कुल सही रहे। और अब आज का प्रश्न ये बताइए कि हाल ही में शीतकालीन ओलंपिक 2022 के लिए भारतीय दल का मिशन प्रमुख किसे बनाया गया है? इसका उत्तर आपको बताना है और इसका उत्तर दूंगा मैं कल के वीडियो में। तो दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया तब आप प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर किया करें। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें। सोशल मीडिया पर, पर हमसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा या सिंपली सर्च करिएगा study with Gyan Prakash. Thank you so much, please do like and share.